गोगी भट्ट और तरीफी भट्ट जो थे इनोसेंट थे, उन दोनों के साथ इनका कोई पुराना चलता नहीं आ रहा। एक नया झगड़ा होता है टीपू के दौर में, इसके जो पुलिस अफसर थे ना, उन्होंने सोचा कि ये दुश्मनी ख़त्म हो गई तो ਅਸੀਂ ਕਬਾਬ ਟਿੱਕੇ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਵਾਂਗੇ। पुलिस वालों को तो भड़की हुई आग चाहिए ना, पुलिस वालों ने तो आग लगाई है, चौधरी सदीक और सुल्तान गाड़ा जैसे अफसरान ने उसको यानी कि कलपा रहे हैं कि तुम बदले लो, गैंग वॉर करो। ये थंबनेल लगाने वालों को थोड़ी शर्म आनी चाहिए। मैंने तो इस पर प्रोग्राम किया है। तो वो बड़े डाले वाले कौन थे जिन्होंने बाहर फायरिंग की? ये साठ साल का बंदा शूटर कैसे बन गया और खुदकश हमले के लिए तैयार कैसे हो गया?
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मेहर ज़िशान, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल। अ, मेरे साथ आज मौजूद हैं shahid chaudhry साहब। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम भैया, क्या हाल है आपका? ठीक है
अल्हम्दुलिल्लाह। सर, ये ameer balaj साहब का जो मर्डर किया गया है, ये चौथी नस्ल है जो इस दुश्मनी की भेंट चढ़ गई। तो मुझे ये बताएं कि ये दुश्मनी की शुरुआत कैसे हुई थी, क्या वो जड़ क्या थी जहां से ये इतना तनावर दरख्त बन गया ये दुश्मनी का?
ये दुश्मनी जो है ना इनके परदादा से शुरू हुई है। वो सुनने में आया, ज़राए ने इस बात को कंफर्म भी किया, मैंने प्रोग्राम में जिक्र भी किया है। उनके परदादा जो थे ना वो पसीन वाले जो थे ना, पीला कश्मीरी वगैरह, इनके साथ मिलकर ना ब्लैक का काम किया करते थे। इंडिया में कोई लाची वगैरह कोई इस तरह की चीज़ें जो थी ना, जो बैंड आइटम है वो भेजते थे और उसकी ब्लैक का काम ये किया करते थे। परदादा ने जो है पैसे इकट्ठे किए और शालमी के अंदर जगह ख़रीदी, वहाँ से ट्रक वगैरह ख़रीदे। दुनिया से जब फ़ानी थे वो रुखसत होते हैं तो उसके बाद जो है ना अमीरुद्दीन बिल्ला ट्रका वाला वो उनकी सीट पर बैठ जाता है उनके वफ़ात के बाद, उनका कत्ल होने के बाद। यानी उनको भी जो है ना ऐसे लड़के ने कत्ल किया था जो जिसकी ज़मानतें वो खुद करवाते थे उस ज़माने में, सिक्सटीज़ की दहाई में। तो उसके बाद अमीरुद्दीन साहब आ गए, बिल्ला ट्रका वाला, वो बहुत ज़्यादा शोहरत उन्होंने पाई। सियासतदानों के साथ उनके ताल्लुकात, सियासतदानों का रुख उसकी तरफ था। तो अमीरुद्दीन जो है ना वो आपने देखा है कि उसका क्या अंजाम हुआ, उसके गनमैन हनीफे ने उसको मार दिया। उसके बाद जो tipu truckanwala था ना उसका बेटा,
सर, जो ये गनमैन ने मारा था वो उन्होंने अपनी ज़ाती रंजिश से मारा था या उनका मर्डर करवाया गया था?
ये जो गनमैन थे ना हनीफा वगैरह, वो इसके टुकड़ों में पलते थे। इसने ना बिल्ला ट्रका वाले ने अपने किराए वगैरह जो थे ना वो लाखों में थे उस वक्त नाइन्टी फोर में, तो वो इनको भेजता था किराए वगैरह लेने के लिए। तो ये उसके टुकड़ों में पलते थे, यानी ये जो कपड़े पहनते थे वो बिल्ले के थे, जूते जो पहनते थे बिल्ला लेके देता था। इन्होंने जो है ना मुफ्तबरी शुरू कर दी थी, किराए ला कर देने, बीच में पाँच सात हज़ार रुपये गायब, मुंशी को जमा करवाने, मुंशी ने कहना बाकी पैसे। तो सुनने में आया कि हनीफा का कहता था भलवान कहती हवा भरा लिए, यानी सात आठ हज़ार रुपये की टायर में हवा भरवा लिए इन्होंने। इस तरह के डायलॉग बोलने शुरू कर दिए। बिल्ले को दुखते थे, बिल्ला इनको अच्छा नहीं समझता था, उसको उसने इनको गरीब समझ के इनके ऊपर हाथ रखा, लेकिन ये अपनी बदमाशी के ज़ोर में ना उसको आंखें दिखानी शुरू कर दी इन्होंने। वो इनको डिसलाइक करना शुरू कर देता है। उसके बाद ये लोग जो है ना, एक लड़ाई होती है, इनके घर वालों को पुलिस ले जाकर बेइज्जत करती है, कई प्रोग्राम से मैंने बताया है। उसकी वजह से ये ना गैंग बनकर ना जमरोज से इकट्ठे होते हैं, बहुत ख़तरनाक इश्तिहारी मुरादी, उसके बाद लब्बा मोटी वाला, मनादर शाह, वीदियाँ, हनीफा बाबा, ये घात लगाकर जो है ना उसके अड्डे के अंदर ही मस्जिद है, सुबह नमाज पढ़ने जाता है, उसको मार देते हैं। फिर ये गद्दी जो है ना टीपू के आ जाती है, टीपू उस कुर्सी पे बैठ जाता है। जब टीपू आता है ना तो आपको पता है मोबाइल्स भी आ चुके हुए थे, पुलिस भी फास्ट हो चुकी थी। उससे पहले जो है ना टांगे घोड़े होते थे इसके परदादे के टाइम पे, थानों के अंदर ना टांगा या घोड़ा होता था और ये पुलिस के पास ये जीपें वगैरह भी शायद नहीं होती थी जिस ज़माने में इनकी दुश्मनी स्टार्ट होती है। लेकिन वो दुश्मनी जिस बंदे से थी वो मर गया हुआ था। बिल्ला ट्रका वाला नई दुश्मनी में ये जो गनमैन थे इनसे कत्ल होता है और वही गनमैन जो है ना टीपू के गले अड़ जाते हैं, उसको बदला लेना पड़ता है, अपने बाप की पैरवी करनी पड़ती है। उस दुश्मनी की वजह से ना उसके ऊपर अटैक भी होते हैं, वो आपने देखा है वाने अदल वाला। फिर वो वो जो है ना हनीफा और वो जो बाबा थे, ये पुलिस के थ्रू tipu truckanwala इनको मरवा देता है पुलिस मुकाबलों में। वो दुश्मनी भी ख़त्म हो गई, दुश्मन मर गए। अब दोस्तों का बदला लेने वाले बहुत कम लोग होते हैं, बेशक वो pakistan का सबसे बड़ा गैंग था, वो दुश्मनी ख़त्म हो गई। अब जो अगली दुश्मनी शुरू होती है ना, वो बट बरादरान के साथ थी, तीफी बट और गोगी बट साहब के साथ। इनकी पहली दुश्मनी नहीं थी। गोगी बट और तरीफी बट जो थे इनोसेंट थे, उन दोनों के साथ इनका कोई पुराना चलता नहीं आ रहा। एक नया झगड़ा होता है टीपू के दौर में, इसके कदम जिम्मी का और पिंकी का, विदियाँ के भाई का, जो हनीफे का मुकदमेबार था बिल्ले के कत्ल में। उस झगड़े की पादाश में ना तीफी बट जो हैं ये जाते हैं और वहाँ पर और काफ़ी सारे अफराद जो है ना इनके साथ जाते हैं, वहाँ पर कुरानी मानी सुलह हो जाती है। tipu truckanwala का जो चाचा है ना, वो जो है मामा, जो बच्छू पुरान भाई पुरान, ये अपने डेरे का विजिट करवाते हैं तीफी बट को और वहाँ पर ले जाकर सारा अपना दिखा दिखू गए, जिस तरह मेहमानों को protocol देते हैं, सुलह सफाई हो गई, मामला ख़त्म हो गए। यहाँ से जो है ना पुलिस वालों ने अपनी जो है ना वो ज़माने के जो थे, यानी कि आप यूँ समझ लें कि 84, 85, 90s के जो पुलिस अफसर थे ना, उन्होंने सोचा कि ये दुश्मनी ख़त्म हो गई तो ਅਸੀਂ कबाब टिक्के ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਵਾਂਗੇ, हमारा चूल्हा कैसे जलेगा। पुलिस वालों को तो भड़की हुई आग चाहिए ना। उन्होंने बिल्ले पहलवान को मशवरा दिया कि पहलवान जी राह बन जाएगा, इन्होंने लगाम पाओ। बिल्ला पहलवान दरवेश आदमी था और वो जो tipu truckanwala था वो भी अखाड़े का पहलवान था। इन दोनों बाप बेटों के अंदर मैंने किसी से नहीं सुना कि बदमाशी का उज़र हो। वजह ये देसी मेहनत लगाते थे। और आपको माशाल्लाह खुद बॉडी बिल्डर हैं, आपको अंदाज़ा होगा जो है बॉडी बिल्डिंग करने वाला बंदा जो है ना उसकी मेंटली अप्रोच किसी और तरह की होगी। जो देसी मेहनत करने वाले होते हैं ना, ये अखाड़े गोडते हैं, ये दरवेश गिने जाते हैं। पहले ज़माने में बच्चे रोते थे ना तो माँ बच्चे को वहाँ पे भेजती थी, पहलवान हाथ लगाता था बच्चा चुप कर जाता था। वो लंगोटे के पक्के होते थे, दरवेशों में शामिल होते थे। तो पहलवान जो देसी मेहनत करता है ना अखाड़े की, वो जालिम नहीं हो सकता। ये पुलिस वालों ने जो है ना टीपू को कह कर जो है इनकी फैमिलियों को उठवा लिया, औरतों को नंगा करवा के उनको छितरोल हुई थानों में, हनीफे की माँ की और विदिया की सारी फैमिली की। जब ऐसा अलमिया होगा तो उसका कोई ना कोई रद्द
ये सारा कुछ पुलिस वालों ने किया था।
पुलिस वालों ने तो आग लगाई है, चौधरी सदीक और सुल्तान गाड़ा जैसे अफसरान ने, इन्होंने वो आग लगाई है। मैं इनके नाम लेता हूँ ताकि लोगों को पता हो कि चौधरी शाहिद ਐਵੇਂ बात नहीं करता। ये लोग जो थे ना, इन्होंने समझ ले मच्छ जलाया, आग नहीं जलाई, चूल्हे की आग नहीं, मच्छ पूरा जला दिया था कि यार ये आग भड़क जाए।
इसका मतलब ये जो कहा जाता है कि ये दुश्मनी जो है ये चार नस्लों से चलती, तो फिर ये चार नस्लों वाली दुश्मनी तो नहीं रही। एक नस्ल की चली वो ख़त्म हो गई, दूसरी एक और दुश्मन आया वो भी ख़त्म हो गया। तो फिर आगे ये जो टीपू ट्रका वाले की जो दुश्मनी चली है जो तीफ़ी बट वगैरह के साथ, तो वो तो फिर एक आप जो बता रहे हैं वो तो वो इंजीनियर की गई है एक तरह से।
मैं आपको दुश्मनी चार पुश्तों की है, लेकिन इसमें किरदार मुख्तलिफ हैं हर दौर में जो है ना, हर पीढ़ी में
ये चार दुश चार नस्लों से जो दुश्मनी चलती आ रही है वो तो डिफरेंट दुश्मनी हो गई ना, वो तो दुश्मनदार चेंज हो गया उनका, तो दुश्मनदारी तो उनकी चार नस्लों से ही है, मगर ये ख़त्म हो गई थी जो आप बता रहे हैं कि उन्होंने बदला ले लिया, ख़त्म हो गया, फिर उनकी सुलह हो गई।
डिफरेंट दुश्मनी, दुश्मनदार चेंज,
तो जब उनकी सुलह हो गई, उन्होंने अखाड़ों का भी विज़िट करा लिया और आपस के अंदर रंजिशें भी ख़त्म कर दी, और फिर आप ये कह रहे हैं कि पुलिस वालों ने उस वक्त के जो पुलिस वाले थे उनकी शायद इसमें था कि हमारा जो बेनिफिट है वो दुकानें बंद हो जाएंगी, जो हमारा बेनिफिट है वो हमें मिलना चाहिए, और उन्होंने फिर इस चीज़ को भड़कावा दिया और फिर उनको इन अदर वर्ड्स के उनको उन उनकी फैमिलीज को उनकी फैमिलीज को अगर बेइज्जत किया तो कौन कौन बर्दाश्त करेगा।
दुकानें बंद हो जाएंगी हमारी, उनकी फैमिलीज को बेइज्जत कर दिया, फैमिली को बेइज्जत कर दिया। और आप और, और यहाँ पे एक बात मेरी आप नोट कीजिएगा, ये बात आपने काटनी नहीं। मैंने एक प्रोग्राम बलाज की ज़िंदगी में अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, आप उसको खोल कर देखें। ज़ाहिर है सात महीने पहले का प्रोग्राम लगा, बलाज ज़िंदा था। अगर मैं उसमें ये बात कर रहा हूँ कि बलाज के साथ मेरी बात हुई और उसने अपना मौक़िफ़ दिया और उसने कहा मैं दुश्मनी नहीं चाहता, तो इसका मतलब अगर मैंने ये बात गलत की होती तो बलाज मुझे फ़ोन करके कहता कि आप मेरा नाम क्यों ले रहे हैं। उस बंदे ने उसी फ़ोन कॉल पे मुझे एक बात कही थी जो मैंने प्रोग्राम में भी जिक्र किया हुआ है सात महीने पहले। उसने कहा था कि शाहिद भाई आप हमारे बड़े हैं, बड़ी अच्छी बातें करते हैं, आप नौजवानों को बड़े अच्छे मैसेजेस देते हैं। आप एक बात याद रखिएगा, मेरे बड़ों ने जो उनकी ख़वातीन को पुलिस के कहने पर उठवाया ना, हालांकि उसके बड़ों ने नहीं उठवाया था, मुझे तो यकीन है कि वो इस तरह के बंदे नहीं थे, पुलिस ने अपने तौर पर उठा लिया है कि बिल्ले पहलवान के नंबर टंगिए। तो वो कहता है मेरे घर वालों का बड़ों का सबसे गलत इकदाम ये था, ये लड़ाई औरतों की तरफ नहीं जानी चाहिए थी। उस आप अंदाज़ा लगाएं कि बलाज टीपू एक पढ़ा लिखा नौजवान है, सोच किस तरह थी यानी कि उसके थी ना, उसने कंडेम्प्ट किया इस काम को कि मेरे घर वालों ने ऐसा क्यों किया।
नहीं, ये कंडेम्ड करना चाहिए पुलिस का। अगर कोई कोई भी बड़ा मसला हो गया, अगर उसमें ख़वातीन को उठा के लेके जाना और इस तरह करना, ये तो अगेंस्ट the law भी है। ये कानून भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, जिसके ऊपर केस है उसी को लेके जाया जाता है। मगर रूल ऑफ लॉ pakistan के अंदर आपको पता ही है, माशाल्लाह इल्ला माशाल्लाह जो सूरत हाल है हमारी, अब सूरत हाल क्या है, बिलाज के मर्डर पे पुलिस वालों की आगे पेशरफ्त क्या है और वो आगे क्या आपको सिनेरियो नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आपने तो इन चीज़ों को बड़ी तसल्ली से देखा हुआ है, अपनी आंखों से आपने ये हालात और वाक़यात देखे हुए हैं।
ठीक कह रहे हैं आप। ये था कि आपने जो सवाल किया ना, दो तीन पोर्शन है इसके अंदर, पहले पोर्शन का आपको जवाब देता हूँ। जो उस वक्त की पुलिस थी ना, वो पेंडे थे। पेंडे का लफ्ज़ मैं इसलिए कह रहा हूँ हर बंदे को समझ आ जाए। वो पिंडों से आए हुए थे, इनका कोई lahore के अंदर जो है ना कम मुखबरी थी इनके पास ना। ये सिर्फ ना अपनी अपना एक नया काम निकाल कर रहा है, जिस तरह बिल्ले की लड़ाई को उछाल कर, तो ये दिहाड़ियाँ लगाते थे। इनके पास lahore की इंफॉर्मेशन थी नहीं, क्योंकि ये lahore के थे नहीं। लेकिन अब की अगर पुलिस के साथ आप इनका कंपैरिजन करें ना, तो अब पुलिस पढ़ी लिखी फोर्स है। और ऊपर देखें DIG मलिक लियाकत जो बैठे हुए हैं, उनसे ज़्यादा दबंग बंदा, वो एक क्रिमिनल के लिए मौत और शरीफ आदमी के लिए वो एक दर्द, बीमारी के दर्द की दुआ है। मैंने तो ये देखा है, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, उनकी सारी टीम जो काम कर रही है सब पढ़े लिखे हैं।
बहुत उनका विजन ब्रॉड है, बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है उनकी।
कोई बंदा जब बोलता है ना उसकी बॉडी लैंग्वेज से वो पकड़ा जाता है। वो कितना बड़ा फिलासफर क्यों ना हो, वो झूठ बोलेगा पता लग जाएगा। उनकी बातें इतनी कुछ दिल में तीर कर जाती हैं। तो उनके आगे जो टीम काम कर रही है, और इनको छोड़े ना सब, अब टीम को नीचे वाली को भी छोड़े, ऊपर कमांडर कौन है? डॉक्टर उस्मान अनवर। आप मुझे ये बताएं, एक आईजी सोने वाला ही नहीं है। तो लोग कहते हैं लाहौर के अंदर गैंग वार, मुझे कोई गैंग वार में ना सर निकाल कर दिखाए, पुलिस वाले उसकी गर्दन उड़ा कर रख देंगे। कोई सर निकाले ना, आप देखें क्या होता है।
नहीं, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है। सोशल मीडिया के ऊपर भी ये बहुत सारी हम थंबनेल्स देख रहे होते हैं और गलत इन्फॉर्मेशन भी फैलाई जाती है कि लाहौर में गैंग वॉर होने वाली है, लाहौर में अब इतने लोग मर जाएंगे, ये हो जाएगा, अल्लाह माफ़ करे।
यार गलत करते हैं ना। आप मुझे एक बात का जवाब दें, मुझे आप एक बात का जवाब दें यार, ऐसे जब ऐसा इतना बड़ा जुल्म हुआ है, इतना बड़ा सानेहा हुआ है, उसके घर वालों पर क्या गुजरी है। थंबनेलों पे लिख देते हैं लाहौर के अंदर गैंग वॉर होने लगी है। यार एक बंदा अपने गम के अंदर जाना डूबा हुआ है, उस बेचारे को होश नहीं आ रही, उसको यानी कि कल्पा रहे हैं कि तुम बदले लो, गैंग वॉर करो। ये थंबनेल लगाने वालों को थोड़ी शर्म आनी चाहिए। मैंने तो इस पर प्रोग्राम किया है, खुदा की कसम इनको शर्म ही नहीं आती। ये लोग सोचते नहीं हैं, अपना मंजन बेचने के लिए आग लगा रहे हैं। नहीं होना चाहिए ऐसे।
का एक इंटरव्यू मैंने खुद सुना है जिसमें बिलाज साहब का इंटरव्यू सुना है। उन्होंने ये बताया कि मेरे ऊपर एक नाजायज़ पिस्तौल का ना केस बना के मुझे अरेस्ट कर लिया गया। कोई शादी की वीडियो थी पुरानी, वो किसी चैनल पे चली या इस पे सोशल मीडिया पे वायरल हुई, जहाँ पे वो कुछ शायद फायरिंग वगैरह कर रहे थे, पुरानी वीडियो थी काफ़ी, तो उसको बेस बना के उन्हें अरेस्ट किया गया और नाजायज़ असले के केस में कुछ इस तरह का केस बनाया। तो वो कह रहे थे कि जो उनके अल्फाज थे वो ये थे कि नाजायज़ असले के केस में मुझे पकड़ा गया, हालांकि मेरे पास इतना लाइसेंस असला है तो मैंने नाजायज़ असला ही चलाना है। तो उस उन्होंने कहा जो टिप थी ना मेरे पास, जो मुझे पता चला वो ये था कि इन्होंने मुझे कोट लखपत जेल में जितने वहाँ पे जो लोग मौजूद हैं, जो दूसरे कैदी मौजूद हैं, वो सारे उनकी दुश्मन पार्टी के लोग हैं और वो इनको नुकसान पहुँचाना यानी कि मर्डर वगैरह करना चाह रहे हैं। तो वो फिर उन्होंने बड़ा कह रहे हैं हमें हेल्प आउट भी हुआ, हमारे कई दोस्त सामने आए, तो उन्होंने फिर मुझे मेरा जेल चेंज करवाया। तो गौर से मैं समझूँ तो उसमें आप ये देखें कि फिर उनके मर्डर की तैयारी तो बड़ी देर से हो रही थी।
वो दो दफ़ा कैंप जेल में रहा है, क्योंकि मैं भी कैंप जेल में छः ब्लॉक में था ना, तो ये चालीस चक्की के अंदर सिक्योरिटी वार्ड में बंद था। जब ये रिहा होता है ना, एक महीना और सोलह दिन गालबन ये अंदर रहा था। ये रिहा होता तो नौ दिन के बाद दोबारा ये अंदर आता है, डिटेन होकर ना, इसको डिटेंशन ऑर्डर इसके निकल आते हैं और डिटेंशन में इसको नज़रबंद कर देते हैं। नज़रबंद एक ऐसी दफ़ा होती है, इसके लिए क्रिमिनल रिकॉर्ड होना बहुत ज़रूरी होता है। उसके क्रिमिनल रिकॉर्ड में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, एक दो मुकदमे थे, वो फायरिंग का या कोई असले का मुकदमा था, जिसकी वजह से जो है ना डीसीओ लाहौर ने उसके ऑर्डर जो है ना रिमूव कर दिए थे। और दूसरी दफ़ा वो आठ या सात दिन के बाद रिहा हो गया था।
तो बिलाज झगड़ा नहीं चाह रहे थे, वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से चलाना चाह रहे थे। तो अब जो ये केस आगे चल रहा है इसमें क्या पेशरफ्त है? क्योंकि आपको ज़रा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है, अंदर की खबरें भी होती हैं, आपको लोगों का भी पता होता है कि लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं और ये मामला किस तरफ जा रहा है।
ये मामला जो है ना इस वक्त तक जो है ना पुलिस वाले जो उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है ना चीज़ें इकट्ठी कर ली हैं, तफ्तीश जो है ना बड़ी आगे तक चली गई है। उन्होंने जितने भी गवाह शहादती जो एफ आई आर के अंदर बने हुए हैं इनकी लोकेशन और इनकी सी डी आर निकलवा ली हैं कि आया ये गवाह और जो शहादती था या मुद्दई जो था ये प्लेस ऑफ अकरेंस जहाँ पे वाक़या हुआ है इसकी लोकेशन सेम टाइम पे वहाँ की आ रही है। पहले तो वो इस चीज़ पे देख रहे हैं कि आया एफ आई आर दुरुस्त काटी गई है और ये बड़ा खुश आइंद इकदाम है। फिर वो ये देख रहे हैं कि म्यू वो जो हॉस्पिटल था जिन्ना हॉस्पिटल जहाँ पर इन ज़ख्मियों को लेकर गए हैं, पहले तो वहाँ पे गए ना, तो जब ये वहाँ पे जाते हैं ना तो सीसीटीवी कैमरों की वीडियोस मेरा ख्याल है निकल रही हैं, जो ज़राए ने मुझे अभी तक कंफर्म किया है। उसमें वो ये देख रहे हैं कि जब ये हॉस्पिटल ज़ख्मी हालत में लाए जाते हैं तो आया मुद्दई और गवाहन साथ थे। अब देखें ना, गवाह और मुद्दई हमेशा रिश्तेदार भाई वगैरह होते हैं, तो जाहिर है अगर ये वाक़या वहाँ पर आया तो ये छोड़ के तो नहीं गए होंगे। वो सारी चीज़ों की रोशनी में जो है ना तफ्तीश अभी जारी है और बेशुमार गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं, इन्वेस्टिगेट हुए हैं लोग, तो उनको गिरफ्तार नहीं किया उन्होंने, इंटेरोगेट किया है, उनसे तफ्तीश जारी है। और अभी तक जो है ना पुलिस बहुत काफ़ी आगे तक पहुंच गई और उन्होंने कहा कि इस हफ्ते में हमने इसे वाइंड अप कर देना ऑपरेशन। और इन्वेस्टिगेट।
सर अक्सर ये देखा जाता है कि एफआईआर में और एक्चुअल वकूए में अगर कॉन्ट्रोडिक्शन आ जाता है तो जो मुलजिम होता है या जो जिसने ऑफेंस किया होता है उसको बेनिफिट ऑफ डाउट मिल जाता है और फिर इनसे उनके हौसले बढ़ते हैं। ये आपने जो बात बताई है बड़ी खुश आइंद है कि एग्जैक्टली जो वकूआ हुआ है उसके अकॉर्डिंगली ही एफआईआर हो ताकि बेनिफिट ऑफ डाउट ना मिले।
वो देख रहे हैं कि हाँ बिल्कुल उसके बेनिफिट ऑफ डाउट तो हमेशा मुलजम को मिलना है, वो अदालत में मुलजम अदालत का चहेता बेटा है। तो बात यह है कि इसमें जो है ना पुलिस अगर इस हद तक जा रही है ना, सीसीटीवी वीडियोस निकल रही हैं, आप ये देखें, कभी आपने सुना है कि मुद्दइयों के लिए जो है ना उनकी भी इंक्वायरी इतनी टाइट हो रही हो, क्योंकि आईजी साहब का ये ऑर्डर है कि मुझे दूध अलग और पानी अलग करके देना है, इसलिए इतनी मेहनत हो रही है। अभी तक पचास से ज़्यादा अफराद इंटेरोगेट हो चुके हैं जो तफ्तीश में ज्वाइन कर चुके हैं इस केस के मुतल्लिक। तो वो बड़े डाले वाले कौन थे जिन्होंने बाहर फायरिंग की, लाहौर की जो सेफ सिटी के कैमरे लगे हुए हैं वहाँ से वीडियोस निकाल के उन्होंने डाटे इकट्ठे किए हैं, वो डाला किधर किस साइड पे गया, वो बहुत दूर तक पुलिस पहुँच चुकी हुई है। तो वो ये चाह रहे हैं कि इस हफ्ते के अंदर हम इस केस को क्लोज कर दें। तो बड़ी मेहनत हो रही है, अभी बताऊंगा आपको जो हालात बनेंगे।
सर ये जो बंदा आया था मर्डर करने, उसको तो पता ही होना है ना कि अगर मैं ये हरकत करूँगा तो बचना तो नामुमकिन है, तो वो एक तरह से खुदकुशी बन के आया था।
मैं तो हर प्रोग्राम में मैंने ये कहा है ये खुदकश हमला हुआ है और ये हंड्रेड परसेंट आपको पता है एक एनुअल एग्जामिनेशन जो है ना उसकी रिपोर्ट होती है पोस्टमार्टम की, और एक होती है मैदे की।
जो मैदे की रिपोर्ट होती है ना, उसमें आया था इसको जहर खुआनी तो नहीं की गई, इसको जो है कोई नशा वगैरह तो नहीं इसने किया हुआ था, पॉइजनिंग तो नहीं की गई। वो मैदे के जो है ना पहले होती है ना एनुअल एग्जामिनेशन, कोई फायर शायर तो नहीं लगा हुआ। तो दूसरी होती है मैदे की, उसकी जो मैदे की रिपोर्ट आएगी ना, आप देख लीजिएगा। साठ साल का शूटर मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर पहला देखा है। हालांकि मैंने बीस पच्चीस साल के शूटर जो हैं ये देखे हैं, वो तो बन भी जाते हैं। ये साठ साल का बंदा शूटर कैसे बन गया और ख़ुदकश हमले के लिए तैयार कैसे हो गया? आप देख लीजिएगा, फ्रांसिक की रिपोर्ट आ लेने दे मैदे की, इस बंदे ने आइस ली होगी,
ड्रग्स करके आया होगा।
हंड्रेड एंड नहीं, ड्रग्स नहीं, आइस ली होगी। आइस तो नहीं, नशा नहीं कह सकते थे, मौत पॉइजन कहें आप इसको, ताकि नौजवान सुने। ये नशा कब है? नशा नशे तो लचक वाला लफ्ज़ आपने कह दिया, ये पॉइजन है। आइस जो है ना, ये जहर है। इसको कतई तौर पे आपने नशा या ड्रग नहीं, वो तो ड्रग के साथ लोग हौसला ले जाएंगे, यार ड्रग ही है ना, कोई बात नहीं, ये मौत है। मैंने बड़े प्रोग्राम इसके ऊपर किए, इसको आइस पिलाई होगी, वो देख लेंगे, रिपोर्ट आएगी ना तो आपको पता लग जाएगा मेरे जो तजर्बात हैं या जो मैं सारा कुछ मैंने देखा है वो किस हद तक जो है ना मेरे इशारे दुरुस्त गए हैं।
बहुत शुक्रिया शाही साहब आपके टाइम का। इसी के साथ मेहर ज़िशान को दीजिएगा इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।